नमस्कार महस्लामोदिन खान आप देख रहे हैं प्रहार टाइम भगवान स्री कृष्णि की जन्म अश्टमी का तेवार आज पूरे देश में धूम धाम से मनाया गया जन्म अश्टमी सिर्फ भारत ही नहीं बलकि विदियोसों में भी रह रहे है भारतियों ने बड़ी ही ध धूम धाम से मनाया आपको बता दे कि कृष्णि जन्म अश्टमी भाद्रपद मास की अश्टमी को पड़ती है ये तेवहार भगवान कृष्णि के जन्म के उपलक्ष में मनाया जाता है इस तेवहार की धूम हमें ठाने सहर के मुम्बरा में देखने को मिला जहां लोग ढ भोल तासे पर जूमते नजर आये तो वहीं दही मटकी भी फोड़ी गई आपको बता दे ये तेवहार भिभिन रूपों में मनाया जाता है कहीं फूलों रंगों में मनाया जाता है तो कहीं दही हंडी फोड़ कर मनाया जाता है आईए हम आपको दिखाते हैं मुम्बरा सहर एक तस्वीर जहाद दही हंडी फोल कर मनाई गई क्रिश्न जनमस्टमी कि लσे लेकी जार मुझेशन just कि ढहने कही रहते समय क्रिंट Hers disease कि दूद्न 10.1, लोस्पमी फैं कि झाल झाल आपो बता दे कि आखिर दही हंडी क्यों फोड़ी जाती है क्रिष्ण की माखन चोरी से तंग आकर ब्रिंदावन की महिलाएं माखन की मटकी उचाई पर लटकाना शुरू कर दिया मगर क्रिष्ण ने उनकी इस योजना पर भी पानी फेर दिया उनाणों में कहा गया है कि कंस के अत्या चारों से मथुरा वासियों को बचाने के लिए भगवान स्री किरिष्ण ने जन्म लिया था कंस की बहन देवकी का विवाह राजकुमार वासु देव के साथ हुआ था विवाह के बाद कंस जब दोनों को साथ लेकर घर जा रहा था उसी वक्त भविश्वाणी हुई देवकी का आठमा संतान कंस तेरा वध करेगा कभी से देवकी और वासू देव को कंस ने कारागार में कैद कर दिया था इसी कारागार में आठवी संतान की रूप में क्रिश्न का जन्म हुआ था देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे है प्रहाड टाइम्स